हेलो क्लास फिफ्थ, बेटा chapter number nine decimals. Today we are starting. और पार्ट वन की इस वीडियो में डेसिमल से रिलेटेड बहुत ही बेसिक क्वेश्चंस हम आज करने वाले हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चंस आज करेंगे हम। एक्सरसाइज नाइन ए आज हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो आई होप आप इस वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से देखेंगे, हर एक क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से समझेंगे। अगर कोई प्रॉब्लम आती है किसी क्वेश्चन में आपको तो बेटा व्हाट्सएप ग्रुप पर हमें मैसेज कीजिएगा, आपको हम पीडीएफ की हेल्प से भी सॉल्यूशन प्रोवाइड करा देंगे। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चंस। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं सेल्फ प्रैक्टिस एक्सरसाइज नाइन ए को, ठीक है। और इसमें क्वेश्चन नंबर वन है हमारे पास, write the following in expanded form. तो यहाँ पर हमें डेसिमल्स नंबर्स कुछ दे रखे हैं ए और बी पार्ट में, ठीक है। तो हमको क्या करना है, एक्सपेंडेड फॉर्म इनकी लिखनी है। तो एक्सपेंडेड फॉर्म एक्चुअल में क्या होती है कि हम जो डेसिमल के राइट और लेफ्ट में डिजिट दे रखी हैं उनको प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग लिखते हैं। तो चलिए देखते हैं उसको हम किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हमारा है six seventy two point three one six, तो इसको हम लिखना है, देखो सिक्स हंड्रेड से स्टार्ट हुआ तो सिक्स हंड्रेड आ जाएगा, सबसे पहले डिजिट सिक्स हंड्रेड प्लस लगाएंगे, सेवेंटी टू का मतलब सेवेंटी प्लस टू हो जाएगा, तो सेवेंटी प्लस टू हो गया, फिर ठीक है सेवेंटी प्लस टू। इसके बाद आप क्या करेंगे, प्लस लगाएंगे। अब देखिए उसके बाद जो डिजिट है थ्री, तो थ्री ये जो आता है टेंथ आता है, टेंथ, तो ये क्या होगा, पॉइंट थ्री होगा, ठीक है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो पॉइंट थ्री, ठीक है, प्लस लगाएंगे। उसके बाद वन के आगे कौन सी डिजिट है, थ्री है, उसको ज़ीरो मान लो, पॉइंट लगा दो, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन आ जाएगा। और इसी तरह से प्लस लगा के क्या आ जाएगा, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो सिक्स आ जाएगा। यानी जिस नंबर को हमें लिखना है उससे पहले आप डिजिट देख लीजिएगा, ज़ीरो लगा दीजिएगा और ज़ीरो के पहले पॉइंट यानी डेसिमल लगा दीजिएगा। तो ये आपकी क्या हो जाएगी, डेसिमल जो है डेसिमल को आपने एक्सपेंडेड फॉर्म में राइट कर दिया, डेसिमल नंबर दिया हुआ था आपको। इसी तरह सेकंड दिया हुआ है thirty two point one two three, तो थर्टी टू को आप क्या लिखते हैं, थर्टी प्लस टू लिखते हैं, प्लस ज़ीरो पॉइंट वन लिखते हैं, प्लस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू लिखते हैं, प्लस ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो है ना, ज़ीरो ज़ीरो क्या लिखते हैं, थ्री लिखते हैं। तो ये आपके पास आंसर आ जाता है, ठीक है। तो बहुत इजी क्वेश्चन था। इस वीडियो को बेटा पॉज करके आप इसको राइट कर लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं नया क्वेश्चन।
सेकंड क्वेश्चन है write the following in decimal form. अब क्या यार हमें डेसिमल फॉर्म लिखनी है, हमें एक्सपेंडेड फॉर्म दे रखी है। तो सबसे पहले 200 को लिख लेंगे जो कंप्लीट है, 200 प्लस 200 और 7, तो दो चीज़ें हमारे पास है यहाँ पर, ठीक है। तो 207 हो जाएगा, 207 हो गया। बाकी जिनके नीचे टेन, थाउजेंड, हंड्रेड या जो भी हो वो सब पॉइंट वाले हमारे फ्रैक्शनल पार्ट होते हैं, तो वहाँ से डेसिमल लगा देंगे हम पहले। तो 207 हो गया, फिर डेसिमल लगाया तो 4 के नीचे 10 है, 3 के नीचे 100 है, 2 के नीचे 1000 है। तो ये 4 वाला 1 नंबर पे, 3 वाला 2 नंबर पे और 2 वाला थर्ड नंबर पे आएगा। तो ये आ जाएगा फोर अपॉइंट टेन का मतलब पॉइंट फोर हो गया, उसके बाद point three, point zero three हो गया, पॉइंट जीरो जीरो टू हो जाएगा, इसका मतलब ये आ जाएगा two zero seven point four three two. इसके बाद देखते हैं बी पार्ट। बी पार्ट में देखो हमारे पास पहले क्या है, सेवन थाउजेंड है, फाइव हंड्रेड है और सिक्सटी है, तो इसको एक साथ करके लिखेंगे पहले। तो ये हो जाएगा हमारे पास सेवन फाइव सिक्स ज़ीरो, यानी seven thousand five hundred sixty हो गया। पॉइंट लगाएंगे, point one, point zero zero one था, फिर वन हो जाएगा, एक नंबर छोड़कर फिर दो नंबर छोड़कर लगाना है तो पॉइंट जीरो जीरो सेवन, तो यानी पॉइंट वन वन की जगह जीरो जीरो पुट हो जाएंगे और ये सेवन हो जाएगा, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हमारे दोनों आंसर आ चुके हैं, बहुत इजी क्वेश्चन था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। Match the decimal number with the correct place value in circled digit. चलिए यहाँ देखेंगे तो हमें मैच इट करना है। देखो यहाँ पर सबसे पहला वाला जो हमारा है थर्टी सिक्स के बाद पॉइंट फाइव है, पॉइंट फाइव मतलब पॉइंट के बाद जो स-, अ, पहला नंबर होता है वो टेंथ होता है, T E N T H, है ना। तो हमारे पास फाइव टेंथ हो गए, तो फाइव टेंथ को किससे मिला दो, फाइव टेंथ है, हाँ ये रहा हमारे पास, देखो फिफ्थ वाला, इससे मिला दिया। इसी तरह से सेकंड वाले में हमारे पास क्या है, देखो प्लेस वैल्यू हमारी क्या कहती है, पहले फोर वंस पे है, वंस टेंस, फाइव जो है टेंस पे है, तो फाइव टेंस, तो बी वाले को फर्स्ट से मिला तो फाइव टेंस हो गया। थर्ड में हमारा क्या है, डेसिमल के बाद का है, तो टी एच वाली फॉर्म लगेगी, तो वंस, वन टेंस हो गया और हंड्रेड हो गया, तो पहला तो हमारा थ्री तो हो गया टेंथ पर, फाइव हो गया हंड्रेड पर, तो सी वाला हो जाएगा ये सेकंड से मिला देंगे, फाइव हंड्रेड हो गए। इसके बाद आप देखेंगे फोर वाला डेसिमल के बाद की नंबर दे रखी है, तो पहले टेंथ होगा, फिर हंड्रेड होगा, फिर थाउजेंड होगा, तो थाउजेंड वाला हो गया फाइव हमारा, तो इसको थर्ड वाले से मिला देंगे। और यहाँ पर हमारे पास डेसिमल से पहले वाला है, है ना, ई पार्ट में, तो वो वंस की डिजिट होती है, तो फाइव वंस हो जाएंगे, इसको हम फोर से मिला देंगे। तो ये हमारे पास सभी मैचेस हो गए हैं, ठीक है।
तो स्टूडेंट्स आई होप आपने सभी क्वेश्चन अच्छी तरह समझ लिए होंगे। कोई प्रॉब्लम आती है बेटा व्हाट्सएप ग्रुप पर हम बताइएगा, आपको पीडीएफ की हेल्प से हम सॉल्यूशन प्रोवाइड करा देंगे। और इस एक्सरसाइज को आप नीट एंड क्लीन अपनी नोटबुक में राइट कर लीजिएगा। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you.